नमस्कार बच्चों, तो यहाँ पर हम लोग क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे जो कि क्लास सेवेंथ के होंगे और मेनली GK olympiad में जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे उसी से ही रिलेटेड क्वेश्चंस है। सैंपल पेपर है ये, एसओएफ फाउंडेशन जो आपका पेपर लेता है उसके क्वेश्चंस यहाँ पर डिस्कस करेंगे। दस क्वेश्चन होंगे और मेनली जो आपके मेन पेपर में देखेंगे तो पचास क्वेश्चन आएंगे। किस तरीके से आएंगे वो सब यहाँ पर लिखा गया, लेकिन हम लोग बिना टाइम वेस्ट किए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया है, तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया, इसमें कहा गया Angel Falls is world's tallest waterfall. तो सबसे टॉलेस्ट वाटरफॉल जो है उसका नाम क्या है, एंजल फॉल है। अब आपको बताना है जो एंजल फॉल है वो किस कंट्री में लोकेटेड है, ये आपसे इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो ये लोकेटेड है वेनेजुएला में, तो यहाँ पर बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड में कहा गया an important contribution of Swami Vivekananda was. तो देखिए एक स्वामी विवेकानंद के बारे में आपसे पूछा गया है, सबसे इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन जो स्वामी विवेकानंद जी का था वो क्या था। तो ओपनिंग ऑफ बीएचयू, तो बीएचयू तो इन्होंने ओपन नहीं किया, ये किसने ओपन किया था, तो मदन मोहन मालवीय जी ने इसको ओपन किया था। ठीक है, नेक्स्ट में आते हैं एबोलिशन ऑफ सती सिस्टम, इसमें राजा राम मोहन रॉय इन्वॉल्व थे। ठीक है, राजा राम मोहन रॉय इन्वॉल्व थे और मेनली लॉर्ड विलियम बेंटिक के साथ मिलकर इन्होंने सती सिस्टम को ख़त्म किया था। शांति निकेतन भी गलत है, ये मेनली रविंद्रनाथ टैगोर इससे रिलेटेड है। तो जो रामकृष्ण मिशन है वही सही आंसर है इसका। और इसको किसने ओपन किया है, मतलब इसको किसने स्टार्ट किया था, स्वामी विवेकानंद जी ने स्टार्ट किया था। और इनके जो गुरु थे उनका नाम था रामकृष्ण परमहंस, उन्हीं के नाम पे इन्होंने रामकृष्ण मिशन स्टार्ट किया था। Who among the following was longest serving PM of our country. तो हम लोग की कंट्री के सबसे लॉन्गेस्ट सर्विंग पीएम कौन थे ये आपको बताना है। तो ये हैं जवाहरलाल नेहरू जी, तो यहाँ पर बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ में कहा गया how many schedules are there in Indian constitution. तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में टोटल कितने शेड्यूल हैं, तो देखिए जब भारत का संविधान बना तो कितने शेड्यूल थे, आठ शेड्यूल थे। बाद में चार और ऐड कर दिए गए तो टोटल इसमें कितने हो गए, बारह हो गए। तो बारह शेड्यूल हैं कॉन्स्टिट्यूशन में। अच्छा, जब कॉन्स्टिट्यूशन बना है तो 395 आर्टिकल्स थे। इसके बाद अगर अब आप देखेंगे तो ये अप्रॉक्सीमेटली 480 के आसपास आर्टिकल हो चुके हैं। ठीक है, तो ये दोनों चीजें आपको फिलहाल पता होनी चाहिए। आर्टिकल नहीं पूछा था, मेनली शेड्यूल ही आपसे पूछा जाता है। जीपीएस का फुल फॉर्म पूछा गया है। जीपीएस आपको पता होगा मोबाइल में एक सिस्टम होता है जिससे मेनली लोकेशन वोकेशन पता चल जाती है। तो इसका फुल फॉर्म होता है ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम। तो यहाँ पर जो ऑप्शन होगा देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन होगा इसमें। ठीक है, तो देखिए जो यहाँ पर बी ऑप्शन है बिल्कुल सही है, global positioning system is the correct answer. Question number eight पे, सिक्स्थ पे आते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन को देखते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन में क्या कहा गया है। सिक्स्थ क्वेश्चन कह रहा है dash is the largest member of monkey family. अब देखिए मंकी फैमिली में सबसे बड़ा मेंबर कौन सा है ये आपको बताना है। तो मतलब सबसे बड़े जो मंकी होते हैं वो कौन से होते हैं, तो मैंड्रिल होता है। क्या होता है, mandrill is the correct answer, that is option number C. Question number seventh पे आते हैं, what is the full form of LAN. तो आपको लैन के अलावा आप दो तीन और फुल फॉर्म पता होना चाहिए, वैन भी पता होना चाहिए, मैन भी पता होना चाहिए। ठीक है, तो मैन का मतलब होता है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, Wide area network W N है और लोकल एरिया नेटवर्क जो होता है वो क्या होता है, लैन होता है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। आप लोग ने IT में कंप्यूटर में पढ़ा जरूर होगा। नेक्स्ट पे आते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8 है। तो देखिए इसमें क्या कहा गया, farmer who regularly won prize for best crop. अब देखिए एक फार्मर है जो क्या करता है, उसको मतलब रेगुलर प्राइज मिलते हैं और किस चीज़ के लिए, बेस्ट क्रॉप आउटपुट के लिए उसको प्राइज मिले हैं। Explain the reason for his success as, अब देखिए उसने रीजन एक्सप्लेन किया है सक्सेस का। I share my best, I share my best seeds with my neighbours farmers. अब देखिए वो क्या कह रहा है, वो कह रहा है कि अपने नेबर के साथ में वो सबसे अच्छे सीड्स शेयर करता है, मतलब अपने जो पड़ोसी हैं उनको भी अच्छे सीड प्रोवाइड करता है, इससे उसको कैसे फायदा हो सकता है ये आपको यहाँ पर बताना है। मतलब वो खुद अच्छे सीड लगाता तब तो बात थी, लेकिन वो क्या कर रहा है, अपने नेबर को भी अच्छे सीड दे रहा है, इससे उसका क्या फायदा होने वाला है ये यहाँ पर आपसे पूछा गया है। तो पहला दिया गया he did not want his neighbour to be jealous, तो जेलसी की यहाँ बात नहीं है, साइंटिफिक रीजन होगा कुछ। He really liked his neighbour, तो ये भी गलत है, ये सब यहाँ कोई मतलब नहीं है। This ensured better pollination for his crop, ये बिल्कुल सही आंसर है कि पॉलिनेशन बेटर होगा और पॉलिनेशन बेटर होगा तो प्रोडक्टिविटी भी अच्छी होगी। तो यहाँ पर जो सी ऑप्शन है that is correct. Question number ninth देखते हैं, नाइन्थ क्वेश्चन में देखिए क्या कहा। तो देखिए इसमें कहा गया है सेलेक्ट द इनकरेक्ट मैच। अब आपको बताना है यहाँ पर एक प्ले दिए गए हैं, जैसे ऑथेलो हो गया, एज यू लाइक इट हो गया, किंग लियर हो गया, मैकबेथ हो गया, सबके सब विलियम शेक्सपियर के प्ले हैं। अब आपको बताना है कौन कैरेक्टर से मैच नहीं करता, तो जिसने लिटरेचर थोड़ी सी पढ़ी होगी उसको पता होगा। फिलहाल हम आपको आंसर बता देते हैं, यहाँ पर सारे के सारे ऑप्शन सही हैं, केवल एक गलत है जो कि ऑप्शन नंबर सी है। किंग लियर जो है उसमें अगर आप देखेंगे तो प्रॉस्पेरो, मिरांडा, कैलिबन नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ, और ये आज का हमारा आखिरी सवाल रहेगा। इसमें कहा गया sum of 1550s lent out into two parts. अब देखिए दो पार्ट में 1550 को लेंट किया गया है, डिवाइड किया गया है, one at eight percent and other at six percent. एक को दिया गया है कितने परसेंट पे, 8% पे, और दूसरे को दिया गया कितने परसेंट पे, 6% पे। The total annual interest is 106, और जो टोटल एनुअल इंटरेस्ट मिल रहा है वो कितना मिल रहा है, 106 मिल रहा है। Then the money lent at 6% is, तो मनी को जो 6% पे लेंट किया गया है वो इसका सही आंसर बताना है क्या होगा। ठीक है, तो देखिए सिंपल सा आपको काम करना है, एसआई का फॉर्मूला लगाना है। एसआई का फॉर्मूला होता है P into R into T upon क्या हो जाएगा, 100 हो जाएगा। ठीक है, तो प्रिंसिपल अगर आप देखेंगे टोटल ये है, अब क्योंकि दो पार्ट में डिवाइड किया गया तो पहले पार्ट को x मान लें और x पार्ट के साथ जो इंटरेस्ट ले लें वो हम लोग 8 ले लें, तो x into eight into T. अब t क्या है, देखिए दोनों को एनुअल, टोटल एनुअल इंटरेस्ट मतलब एक साल का है। ठीक है, अपॉन क्या कर दीजिए, अपॉन कर दीजिए 100। ठीक है, और इसमें क्या ऐड कर दीजिए, अब देखिए दूसरा प्रिंसिपल क्या रह जाएगा, पहला अगर x हो गया तो दूसरा हो जाएगा 1550 माइनस x। ठीक है, इंटू आर कितना है, तो पहला आर था एट, दूसरा आर आर है सिक्स, इंटू टी कितना है वन है, अपॉन क्या है हंड्रेड है, ठीक है। और एस आई कितना है पंद्रह सौ पचास है, तो यहाँ पंद्रह सौ पचास पुट कर दीजिए, ठीक है। फिर क्या करना है, हंड्रेड एलसीएम लेके आप पूरे को सॉल्व कर दीजिएगा, हंड्रेड को इधर शिफ्ट कर दीजिएगा। फिर आपको क्या करना है, एक्स की वैल्यू निकालनी है, लेकिन एक्स की जो वैल्यू निकलेगी वो आपका आंसर नहीं होगा, क्योंकि एक्स हमने किसका लिया था, एट परसेंट वाले का लिया है। तो आप क्या करेंगे, पंद्रह सौ पचास में एक्स को क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे, और जब पंद्रह सौ पचास में एक्स को आप सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आंसर क्या आ जाएगा, नौ सौ, इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। इसका मतलब यहाँ पर जो एक्स की वैल्यू इस इक्वेशन को सॉल्व करने से जो एक्स की वैल्यू आएगी वो क्या आ जाएगी, वो आ जाएगी पाँच सौ पच, एक मिनट, छः सौ पचास आ जाएगी, ठीक है। छः सौ पचास आप सॉल्व कर लीजिएगा, आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि जब आप पंद्रह सौ पचास में छः सौ पचास को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो देखिए जीरो जीरो और पंद्रह नौ सौ, ठीक है, तो नौ सौ आपका आंसर बच जाएगा। तो यहाँ पर बी ऑप्शन सही है। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे जो हम लोग ने डिस्कस किए। इसके अलावा और भी एमसीक्यूज आपको मिलेंगे जो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं और अपने रिवीजन को अच्छे से कर सकते हैं। तो अभी के लिए फिलहाल नहीं, thank you very much, good bye, जय हिंद।